नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चले जानते हैं देश विदेश की ग्यारह प्रमुख खबरों को। अमेरिकी वैज्ञानिक ने ढूंढा धरती पर सबसे स्वच्छ हवा वाला स्थान। हर दिन सड़कों पर चल रहे वाहनों, फैक्ट्रियों और तेजी से बढ़ती जनसंख्या के कारण प्रदूषण दिन प्रतिदिन पर्यावरण को नुकसान पहुंचा रहा था। दुनिया में इन्हीं प्रदूषण की वजह से हवा की गुणवत्ता भी काफी ज्यादा खराब हो गई है। वहीं इसी बीच अमेरिका वैज्ञानिकों ने यह दावा किया है कि उन्होंने पृथ्वी पर एक ऐसे स्थान को खोज निकाला है जहां की हवा पूरी पृथ्वी पर की हवा के मुकाबले सबसे ज्यादा स्वच्छ है। वैज्ञानिकों का मानना है कि धरती की सबसे स्वच्छ हवा धरती के दक्षिणी ध्रुव पर स्थित अंटार्कटिका महासागर के ऊपर से बहती है। इतना ही नहीं, वैज्ञानिकों ने यह भी दावा किया है कि यह हवा दुनिया की सबसे स्वच्छ हवा है, जहां मानव गतिविधियों से उत्पन्न होने वाले प्रदूषण रहित कण मौजूद नहीं है। ज्ञात हो, सबसे स्वच्छ हवा का पता लगाने के लिए वैज्ञानिकों ने अंटार्कटिका महासागर के बायो एरोसोल का अध्ययन किया था, जहां पर इस बात का खुलासा हुआ है। श्रमिक स्पेशल ट्रेन को लेकर Congress और भाजपा आई आमने सामने। श्रमिक स्पेशल ट्रेन को लेकर राजनीति एक बार फिर से जोर शोर से देखने को मिल रही है, जिसके तहत बीते दिन श्रमिकों को लेकर Congress नेता अभिषेक मनु सिंघवी ने यह दावा किया था कि प्रवासी श्रमिकों के साथ सरकार की तरफ से दुर्व्यवहार किया गया है। सरकार और भाजपा के कई लोगों ने कहा था कि रेलवे या तो मुफ्त सेवा दे रही है या फिर पचासी फीसदी किराए का भुगतान कर रही है, मगर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के बयान दिया है कि पचासी फीसदी रेलवे का किराया रेल विभाग ने दिया है और पंद्रह प्रतिशत राज्यों ने वहन किया है। वहीं सिंघवी ने आगे कहा कि अटॉर्नी जनरल ने उच्चतम न्यायालय में कहा कि श्रमिक ट्रेनों का सौ फीसदी किराया संबंधित राज्यों की ओर से दिया गया है। सरकार और भाजपा की तरफ से बार बार गलत प्रचार किया गया है और झूठे तथ्य रखे गए हैं। अगर रेल मंत्री पीयूष गोयल को थोड़ी भी शर्म है तो वह तुरंत इस्तीफा दे। भारत की जीत से Pakistan और चीन में पसरा सन्नाटा। भारत ने चीन को ऐसा फंसाया है कि एक ही दिन में चीन स्तब्ध हो गया है। चीन को न सिर्फ लद्दाख की सीमा से हटना पड़ा है, बल्कि डब्ल्यू एच ओ में भी चीन की मनमानी एक न चली है। डब्ल्यू एच ओ ने भी एक बार फिर से भारत निर्मित एच सी क्यू को मान्यता देते हुए covid-19 के इलाज में उपयोग करने की इजाजत दे दी है, जिसके बाद से भारत को लेकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर में काफी ज्यादा सम्मान बढ़ा दिया गया है। भारत के बढ़ते कद से चीन को परेशानी तो हो ही रही, लेकिन वह सिर्फ मन महसूस कर रह गया है। लेकिन चीन का दोस्त माने जाने वाला Pakistan का भी बुरा हाल है। Pakistan के प्रधानमंत्री इमरान खान ने तो सामने आकर कुछ नहीं कहा, मगर उनकी जगह पर विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने भारत के खिलाफ बयानबाजी की है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि इंटरनेशनल बिरादरी को देखना चाहिए कि भारत में covid-19 के बहाने मुसलमानों को किस तरीके से टारगेट किया जा रहा है। हालांकि शाह महमूद कुरैशी और Pakistan को इस मुद्दे पर भारत और विश्व बिरादरी ने कई बार मुंहतोड़ जवाब भी दिया है। इतना ही नहीं, शाह महमूद कुरैशी ने लद्दाख में भी चीन का समर्थन किया था और कहा था कि भारत सीमा विस्तार में लगा हुआ है, जो कि चीन को बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। देश की सबसे बड़ी साइकिल निर्माता कंपनी हुई बंद। बीते दिन विश्व साइकिल दिवस के मौके पर खबर आई कि देश के उनहत्तर साल पुराने साइकिल कंपनी Atlas में आर्थिक तंगी के कारण अपने यहाँ पर काम को रोक दिया है, जिससे कंपनी में काम करने वाले लगभग साढ़े चार सौ कर्मचारियों के सामने बेरोजगारी आकर खड़ी हो गई है। खबरों की माने तो पिछले कई सालों से आर्थिक समस्याएं चल रही थी। हालांकि एक ऐसा समय भी था जब कंपनी ने सालाना चालीस लाख साइकिल बनाने का रिकॉर्ड अपने नाम दर्ज किया था।
कंपनी ने अपने नोटिस में कहा है कि संचालकों के पास यह फैक्ट्री चलाने के लिए पैसे उपलब्ध नहीं है, कच्चा माल खरीदने के पैसे नहीं है, इसलिए कर्मचारियों को तीन जून से ले ऑफ करने के लिए कहा गया है, जिसके तहत अब सभी कर्मचारी अतिरिक्त काम नहीं करेंगे, सिर्फ अपनी हाजिरी लगाएंगे, जहां पर कंपनी का कर्मचारी रोजाना गेट पर आकर अपनी हाजिरी नोट कराएगा और उसे हाजिरी के आधार पर कर्मचारी को आधा वेतन मुहैया करवाया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, देश की सबसे बड़ी साइकिल निर्माता कंपनी की स्थापना जानकी दास कपूर ने की थी। उन्नीस सौ इक्यावन में पहले साल में कंपनी ने बारह हजार साइकिल बनाने का रिकॉर्ड बनाया था। वहीं उन्नीस सौ पैंसठ तक देश की सबसे बड़ी साइकिल निर्माता कंपनी बन गई थी। आज 180 प्रवासियों को स्पेशल चार्टर विमान से पटना भेजेंगे संजय सिंह। आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह ने बीते दिन 33 बिहारी मजदूरों को बिहार पहुंचाया था, जिसके बाद आज एक बार फिर से संजय सिंह ने 180 प्रवासियों को स्पेशल चार्टर विमान से पटना भेजने का ऐलान जारी किया है, जिसके तहत संजय सिंह खुद आज शाम छह बजे स्पेशल चार्टर प्लेन के जरिए पटना छोड़ने आएंगे। विस्तारा एयरलाइन का स्पेशल चार्टर विमान शाम छह बजे दिल्ली टी थ्री एयरपोर्ट से पटना के लिए रवाना होगा, जिसके तहत सभी प्रवासी साथी पहले सांसद संजय को आवास एक सौ उनतीस, एक सौ इकतीस नॉर्थ एवेन्यू नई दिल्ली पर इकट्ठा होंगे, जहां पर जरूरी कागजी जांच पड़ताल के बाद छह बसों के माध्यम से एयरपोर्ट तक सांसद संजय सिंह द्वारा लेकर जाया जाएगा। बस एक बजे आवास से एयरपोर्ट के लिए निकल जाएगी। शाम छह बजे विमान दिल्ली से पटना के लिए रवाना होंगे। आठ जून से देश में खुल जाएंगे सभी shopping malls. covid-19 के बढ़ते माहौल के बीच बीते कुछ दिनों पहले अनलॉक वन के प्रावधान को लागू किया गया था, जिसके बाद अलग अलग चरणों में अलग अलग छूट देने की योजना बनाई गई थी, जिसके तहत अब पूरे देश में आठ जून से shopping malls को खोलने की इजाजत दे दी गई है। हालांकि यह साफ कर दिया गया है कि shopping malls में घूमने से लेकर शॉपिंग का पहले जैसा नहीं रहेगा। covid-19 के मद्देनजर हर ग्राहक और मॉल में मौजूद रिटेलर के लिए अनिवार्य होगा कि नियमों का पालन करें, जिसके बाद सभी मॉल मालिकों के सामने यह समस्या उत्पन्न हो गई है कि सभी लोगों को यह भरोसा कैसे दिलाया जाए कि मॉल से शॉपिंग करना पूरी तरीके से सुरक्षित है, जिसके तहत मॉल में अब सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करना जरूरी होगा। वहीं Arogya Setu app का इंस्टॉल होना भी अनिवार्य होगा। इसके साथ ही मॉल में मेकअप से जुड़े प्रोडक्ट्स, जूते और परफ्यूम जैसी चीजों का ट्रायल पर पूरी तरीके से प्रतिबंधित होगा। शोरूम के अंदर ग्राहकों की संख्या एक समय पर पांच से ज्यादा नहीं होगी। इसके अलावा मॉल परिसर, वॉशरूम, फूड कोर्ट जैसी जगह में साफ सफाई पर खास ध्यान दिया जाएगा। जनधन खाते में पांच जून से जाएंगे पाँच सौ पाँच सौ रुपए। लॉकडाउन के बीच गरीबों को राशन और आर्थिक मदद देने वाले Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana का लाभ इस महीने भी सभी जनधन खाता धारकों को मिलेगा। अधिकारियों की माने तो एक दशमलव सात शून्य करोड़ रुपए के प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के तहत बयालीस करोड़ गरीबों को तिरपन हजार दो सौ अड़तालीस की वित्तीय सहायता मिली है। इसके साथ ही पीएमजेडीवाई में महिला खाता धारकों को पाँच सौ रुपए की जून महीने की किश्त बैंकों में भेजी जा रही है। वहीं इस बाबत भारतीय बैंक संघ ने ट्वीट कर बताया है कि सभी आम नागरिकों का पैसा पूरी तरीके से सुरक्षित है, बैंकों में बेवजह भीड़ लगाने की जरूरत नहीं है, जिसके तहत यदि जिन ग्राहकों का बैंक खाते की संख्या का अंतिम अंक शून्य या एक है तो उनके खाते में पाँच जून दो हज़ार बीस या दस जून के बाद किसी भी दिन राशि निकाली जा सकती है। वहीं जिनके खाते का अंतिम अंक दो या तीन है उनके खाते से छह जून या दस जून के बाद पैसे निकाले जा सकते हैं। वहीं चार या पांच संख्या वाले खाता धारक आठ जून और दस जून के बाद किसी भी दिन पैसे निकाल सकते हैं। इसके साथ ही छह या सात अंक वाले खाता धारक नौ जून से दस जून दो हज़ार बीस के बाद किसी भी दिन पैसे निकाल सकते हैं। इनके अलावा जिन खाता धारकों की खाता संख्या के अंतिम में अंक आठ या नौ है, वह दस जून के बाद राशि निकाल सकते हैं। भारत में स्कूल खोलने के फैसले पर केंद्रीय मंत्री निशंक ने दी अपनी प्रतिक्रिया। covid-19 के बढ़ते प्रभाव के बीच पूरे देश में अनलॉक वन के प्रावधानों को लागू किया गया है, जिसके बाद केंद्र सरकार ने हर क्षेत्र में छूट देने की पहल को तेज किया है। इसी क्रम में स्कूल, कोचिंग और कॉलेज जैसे शैक्षणिक संस्थान को खोलने पर विचार विमर्श किया जा रहा था, जिसके तहत भारत के मानव संसाधन मंत्री Ramesh pokhriyal nishank ने दावा किया है कि जब तक छात्र स्कूल नहीं पहुंच रहे तब तक ऑनलाइन क्लास के जरिए उनके स्कूल घर पहुंचाए जाएंगे। इसके अलावा फिलहाल कोई और विकल्प नहीं है। छात्रों की पढ़ाई बिल्कुल नहीं हो पाती है, उससे बेहतर है कि घर बैठे बैठे उन्हें पढ़ने का मौका मिल रहा है। हमारे शिक्षा मंत्रालय ने घरों पर छात्रों को एक साथ ऑनलाइन शिक्षा देने की कोशिश की है। हमने छात्रों को निराश नहीं होने दिया है। उन्होंने कहा कि जरूरत पड़ने पर रेडियो का प्रयोग भी किया जा सकता है। हालांकि इसके लिए अभी से ही गाइडलाइंस तैयार करनी शुरू कर दी गई है, क्योंकि अगर स्कूल खुलता है तो स्कूल का माहौल बिल्कुल ही अलग होगा। न्याय और रक्षा के साथ स्वास्थ्य मंत्रालय में भी पाए जा रहे हैं covid-19 पॉजिटिव। covid-19 धीरे धीरे अपने पैर हर जगह पसारता जा रहा है। केंद्र सरकार के मंत्रालय में होते हुए covid-19 की चपेट में आ गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय, न्याय मंत्रालय और रक्षा मंत्रालय तीनों मंत्रालयों में covid-19 से प्रभावित मरीज पाए गए हैं, जिसके बाद अधिसूचना जारी करते हुए पांच लोगों की एक जगह एकत्र होने पर पाबंदी लगा दी गई है। साथ ही एहतियात के तौर पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक करने के लिए कहा गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी किए गए अपडेट के अनुसार मंत्रालय के कई अधिकारी covid-19 पॉजिटिव मिले हैं। ऐसे में एहतियाती उपायों के तहत एक सूची जारी की गई है, जिसमें कहा गया है कि अब से बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से होगी ताकि covid-19 के प्रसार को रोका जा सके। इसके साथ ही जारी किए गए अधिसूचना में मौजूदा अधिकारियों और कर्मचारियों को मास्क पहनना अनिवार्य कर दिया गया है। Wajid Khan द्वारा अस्पताल में पियानो बजाने की वीडियो को भाई साजिद खान ने किया शेयर। साल 2020 पूरे बॉलीवुड इंडस्ट्री के लिए बेहद ही दुखद साबित हुआ है। पहले इरफान खान, फिर ऋषि कपूर और उसके बाद Wajid Khan ने दुनिया को अलविदा कह दिया है। वहीं Wajid Khan की दुनिया को अलविदा कहने के बाद साजिद खान ने उनको याद करते हुए एक वीडियो शेयर किया है, जिसमें वाजिद अस्पताल में दिखाई दे रहे हैं और सोशल मीडिया पर Wajid Khan का यह वीडियो लोग भी काफी ज्यादा पसंद कर रहे हैं। जारी किए गए इस वीडियो में Wajid Khan मोबाइल से पियानो बजाते दिखाई दे रहे हैं। साजिद खान ने इस वीडियो के साथ ही काफी इमोशनल पोस्ट भी लिखा है, जिसमें उन्होंने लिखा है, दुनिया छूट गई, सब कुछ छूटा, ना तूने कभी म्यूजिक छोड़ा, ना म्यूजिक तुझे कभी छोड़ेगा। मेरा भाई लेजेंड था और लेजेंड कभी नहीं मरते। मैं हमेशा तुमसे प्यार करता रहूंगा, मेरी खुशी में, मेरी दुआओं में, मेरे नाम में तू हमेशा रहेगा। Hardik Pandya ने सीमित ओवरों के प्रारूप में बताई अपनी उपयोगिता। भारत के हरफन मौला खिलाड़ी Hardik Pandya काफी समय से अपनी चोट के कारण मैदान से बाहर चल रहे थे। हालांकि अब वह मैदान में वापस लौटने वाले थे, मगर covid-19 की वजह से सभी मैच को स्थगित कर दिया गया था, जिसके तहत अब सभी खिलाड़ी ऑनलाइन माध्यम से अपने फैंस के साथ जुड़े हुए हैं। इसी क्रम में बीते दिन Hardik Pandya ने भी क्रिकबज के साथ लाइव चैट के दौरान कहा कि मैं खुद को बैकअप तेज गेंदबाज के रूप में देखता हूं। कमर के इलाज के बाद फिलहाल टेस्ट क्रिकेट खेलना चुनौतीपूर्ण होगा। यदि मैं होता तो खेल लेता और अगर ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि सीमित ओवर के प्रारूप में मुझे अपनी उपयोगिता पता है। हालांकि कमर में लगी चोट के बाद मुझे लगा था कि मेरा करियर बिल्कुल ही खत्म हो गया है, क्योंकि मैंने कभी भी यूं स्ट्रेचर पर किसी को जाते नहीं देखा था और मेरा दर्द भी कम नहीं हो रहा था, लेकिन मेरा शरीर तुरंत रिकवरी मोड में चला गया था।
तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार 8 जून से शॉपिंग मॉल खोलने का फैसला कितना सही है, कितना नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।